कई बार ऐसा होता है कि जब भी हमें किसी particular website को open करना होता है तो उस website को हमें open करने में काफी लंबा process करना होता है आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने computer के desktop में WhatsApp, YouTube या और भी किसी website का shortcut कैसे create करेंगे आप जिस भी website का regular use करते हैं उस website का shortcut अपने desktop में create कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं इसे कैसे करेंगे तो सबसे पहले मैं अपने computer के browser Google Chrome को open कर लेता हूँ जैसे मुझे YouTube का shortcut create करना है तो मैं यहाँ YouTube website को open कर लेता हूँ यहाँ आप three dot में click करें यहाँ आपको more tools में create shortcut में click करना है यहाँ आप create में click करें यहाँ आप देख सकते हैं हमारे desktop में YouTube का shortcut create हो चुका है अब मैं आपको WhatsApp wave का shortcut create करके दिखा देता हूँ यहाँ से मैं इसे open कर लेता हूँ यहाँ आप three dot में click करें यहाँ create shortcut में click करें यहाँ create में click करें यहाँ आप देख सकते हैं हमारे desktop में WhatsApp का shortcut आ चुका है यहाँ आप देख सकते हैं हमारा YouTube open हो जा रहा है उसी तरह हमारा WhatsApp भी open हो जा रहा है तो इसी तरह आप अपने computer में किसी भी particular website का shortcut create कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्यू